जाओ, मैं तीन चार करोड़ आपको देता हूँ, मुझे इच्छा मृत्यु दिला दो। कभी नौ मास का रिश्ता कभी टूटेगा नहीं, ये रोटी बेटी का रिश्ता कभी टूटेगा नहीं। हमें दुख है, हमें पीड़ा है, कोई साथ चलने वाला नहीं है, हम अकेले काफिले में हैं।
ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਸੋਧਿਆ ਨਰਕਧਾਰੀ, ਫਿਰ ਇੰਦਰਾ ਗੱਡੀ ਚੜਾਈ, ਹੁਣ ਬਿੱਟੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾ, ਹੁਣ ਤੇਰੀ ਵੀ ਵਾਰੀ ਆਈ।
ये खून के प्यासे हैं, छत्तीस हजार लोगों का खून पीने के बाद भी अभी भी ये प्यासे हैं, अभी ये अहंकार में है। ये खालिस्तान बनाएँगे, इनकी ऐसी की तैसी। खालिस्तान ना कभी बना था ना कभी बनने देंगे, बनेगा तो गंदी हनेरी की तरह हमारे टूटे शरीर पे हमारी लाशों से निकल जाएगा। हिंदुस्तान एक था, एक रहेगा।
मेरे साथ जुड़ चुके हैं M.S. BITTA साहब। बिट्टा साहब, अब आपने देखा पूरी जानकारी, आपने रिपोर्ट को समझा। अब आप देखिए, एक भीड़ आती है हथियारों के साथ और पुलिस, क्योंकि इसमें धार्मिक एंगल भी जो शामिल है, वो कुछ नहीं कर पाती है वहां पर। अब क्या एक फिर से नई शुरुआत हो रही है पंजाब में, जहां पर जो मैं कहूंगा वही होगा, उसकी राजनीति चलेगी, वो सब खेल चलेगा वहां पर, क्या कहेंगे आप?
पहले तो मैं आपको कहूं, क्योंकि हम भुक्तभोगी हैं, बचपन से लेके अब तक ये जंग को लड़ा है, शरीरों पे बम खाए हैं और पता नहीं कितने लोग हर पॉलिटिकल पार्टियों के आम पब्लिक शहीद हुई। छत्तीस हजार लोगों का शहीद हो जाना, थ्री सिक्स बड़ी आसानी से आजकल हम कह देते छत्तीस हजार, छत्तीस हजार लोगों का शहीद हो जाना सात आठ साल के अंदर, ये कोई छोटी सी बात नहीं है। उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का शहीद हो जाना, उन्नीस सौ पुलिस कर्मचारियों का शहीद हो जाना, तो क्या सबक सीखा जी हमने पॉलिटिकल पार्टियों ने, धर्म के ठेकेदारों ने? हर चीज पुलिस की जिम्मेदारी है, हर चीज किसी और की जिम्मेदारी है। पॉलिटिकल पार्टियों की, धर्म के ठेकेदारों की इनकी जिम्मेदारी क्या है? क्या हमने कुछ सबक सीखा? हमने तो आज तक कोई सबक ही नहीं सीखा। आप अब थोड़ा सा बोलना शुरू हुए, हम भी जब बोलते हैं तो बिट्टा कौम के खिलाफ बोलता है। अरे मैं कहाँ कौम के खिलाफ बोलता हूं? मैं कहता हूं जो सिख कौम मजलूमों के लिए सजाई गई, बेगुनाहों की मदद करने के लिए सजाई गई, उसके हाथ में आपने बंदूकें पकड़ा दी। अब अमृतपाल की बात करें, हाथ में बंदूकें पकड़ करके और गुरु ग्रंथ साहब को लेकर के आप चले गए पुलिस स्टेशन। सब क्या कहते हैं, ढाल बना लिया, कवच बना लिया। भिंडरावाले ने क्या किया था? यही तो उसने किया था। वो कहते हैं संत था, अगर संत था सच्चा तो हरमंदर साहब की पवित्रता को खराब करता। वो सबक किसी ने नहीं सीखा। आज कहीं चले जाओ दिल्ली के अंदर, पूरे हिंदुस्तान के अंदर, संत जरनैल सिंह भिंडरावाला हाथ में वो, अ, कृपान है और लिखा हम फिर आएंगे। ये लिखा होता है फिर आएंगे, मतलब हम फिर बेगुनाहों का कत्लेआम करेंगे, फिर हिंदुओं को मारेंगे। मैं आज तक ये चीजों को समझ नहीं पाया कि हिंदू और सिख एक नौ बात का रिश्ता है, रोटी बेटी का रिश्ता है, इसको क्यों तोड़ा जा रहा है। दूसरी बात, पूरे हरमंदर साहब को किला बना दिया इन्होंने, जहाँ हिंदू, जहाँ मुसलमान, जहाँ सिख, जहाँ ईसाई आके नमस्तक होता है, बाहर से बेगुनाह लोगों को मारना और अंदर घुस जाना। और उस वक्त की सरकारें यही चाहती थी। उस वक्त की पॉलिटिकल पार्टी जो राज करती थी सत्ता में, हम भी उसमें कई सालों से उसमें बचपन से टाइम निकाला, हम तो बच्चे थे, मेरा मेरा तो घर बिल्कुल सामने, हर चीज आँखों से देखी। आज आँखें खुलती हुआ क्या, जगदीश टाइटलर हुआ या कमलनाथ हुए, जब प्लेनों में आया करते थे, हम एयरपोर्ट जाते थे, हर चीज को देखा। आज इस चीज को सोचते, मुझे एक चीज बताइए, इतना हथियार कैसे अंदर चला गया, ट्रकों के ट्रक अंदर कैसे चले गए, इतने लोग कैसे मारे गए, ब्लू स्टार ऑपरेशन का क्या टाइम, जैसे अभी पत्रकार साहब ने बताया कि ये प्लानिंग पहले से होती है, क्या पहले से प्लानिंग थी? हथियार अंदर जाएँ, बेगुनाहों का कत्लेआम करो, सिख कौम पूरी दुनिया में बदनाम हो जाए, चुनाव आने वाला है और फिर उसके ऊपर हमला कर दो। चलो मैं मानता हूँ हमला हुआ, बड़ी अच्छी बात पत्रकार साहब ने कही। पहले सोशल मीडिया नहीं था जनाब, एक अखबार चलता था जो पूरे पंजाब में चलता था, अब एडिशन नहीं छपते थे।
जी।
आज तो सोशल मीडिया है। इन्होंने बड़ी अच्छी बात कही कि पाकिस्तान ने कई सालों से, छह सात सालों में इसकी इतनी खूबसूरती बना रखी है कि वीडियो बनाओ और करो। और Babbar Khalsa, Khalistan commando force, Khalsa liberation, ये एक नाम है। ये आतंकवादी तो यहाँ से भागे हुए अपनी जान बचाते फिरते हैं, पीछे आईएसआई काम करती, कोई बब्बर खालसा काम नहीं करता है, को खालिस्तान कमांडो फोर्स नहीं है, ये सारी आईएसआई के कब्जे में है। जम्मू कश्मीर कंट्रोल हुआ, अब पंजाब में फिर आ गए और पंजाब में फिर आ गए। पिछले टाइम पे पॉलिटिशियनों ने कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का राज रहा, उन्होंने इस तरफ ध्यान ही नहीं दिया, लूटा है पंजाब को, नोच नोच के खाया है। उन्होंने ऐसी नहीं रखी पंजाब के अंदर दोबारा खालिस्तान की खतरनाक आतंकवादियों को छोड़ दिया, उनके ऊपर राजनीति कर दी।
जी।
आप हैरान होंगे, पार्लियामेंट के पास मैं जिंदा गवाह हूँ, जिसने दिल्ली के अंदर ब्लास्ट किया मेरे ऊपर, 35 लोग शहीद हुए, 70 के करीब जनाब, 90-70 के करीब जख्मी हुए। उस आतंकवादी को सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ छुड़वा रही हैं। अब फंडिंग की अब की बात करते हैं, ये अब की फंडिंग की हम बात करते हैं। 70 करोड़ एक आतंकवादी दविंदर पाल सिंह भुल्लर को छुड़ाने के लिए अमेरिका, कनाडा, पाकिस्तान, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी उस मैं कहाँ से 30 लाख लगाऊँगा बताओ? आज से नहीं चल रहा जनाब, ये 30 साल से मैं झेल रहा हूँ, मैं हार गया वो जीत गए। कारण कोई पार्टी नहीं बची उसको छुड़ाने के लिए। कपिल सिब्बल जैसे सब लोग, कांग्रेस, आम पार्टी, सब लग गए उसमें। मैं गवाह हूँ कहाँ ब्लास्ट हुआ, ये पार्लियामेंट के पास, ली मेरिडियन के नीचे, वाजपेयी की गोटी से किसी का सिर उठा के लाए। अब वो आतंकवादी मजे से घूम रहा है पंजाब के अंदर, फांसी से फंदे से बच गया। कौन सी राजनीति की बात करते हो जनाब, कौन से आजाद भारत की बात करते हो?
जी।
BITTA कहता है बार बार, मैं बम्बों से नहीं हारा, मैं मौत से नहीं हारा।
मैं राजनीतिक आतंकवाद से हार गया। गंदी राजनीति की देन है ये अमृतपाल, ये गंदी राजनीति की देन थी भिंडरावाला भिंडरावाला
BITTA साहब, बात तो यही है ना, वो कहते हैं, वो कहते हैं कि आ, लोग मुझे आतंकवादी कहते हैं। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने यही पूछा था ना, क्या मैं आपको आतंकवादी लग, लग रहा हूं मैं? अमृत संचार की बात कर रहे थे हम, वहां अमृत संचार करने गए थे।
देखो जी,
आखिर इस तरीके की बात वो कह रहे हैं तो इसका अर्थ क्या निकाला जाए?
देखो जी, नहीं नहीं, अमृत अमृत पर, अमृत प्रचार क्या बंदूकों से होगा? मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, क्या गोली बारूद से होगा? अमृत पर प्रचार होता है, कृपान पकड़ी हो, कोई दिक्कत नहीं, हमारा इतिहास है। अरे अभी पत्रकार साहब क्या बोल रहे हैं, उसी वक्त भी ये बंदूकें दिखाई गई, उसी वक्त भी ये लबास पहनाया गया।
जी।
ये पूरी इस आदमी को ट्रेनिंग हुई है, जैसे पिक्चरों में होती है ना ट्रेनिंग होती है, वो कोर्स पे जाते पूरी इसको उसने कैसे भिंडरा वाला झुकता था, कैसे पकड़ता था, कैसे हर चीज की इनके लोगों की ट्रेनिंग हुई है, ट्रेनिंग करके भेज दिया।
हम्म। हम्म।
और हम पंजाब के लोग सीधे, और दीप संधू जिसकी जगह ली इसने, दीप संधू उसकी जगह ले ली, और दीप संधू और ये दोनों दोस्त थे, वो चला गया, ये आ गया।
बिल्कुल जी, वारिस पंजाब।
उससे पहले किसान आंदोलन था, चलो हम किसान आंदोलन के खिलाफ नहीं, पर मुझे एक चीज बताइए जी, हमारे दिमाग काम नहीं करते पंजाब के इन लोगों के कि हमारी कितनी बदनामी हो रही। कल मैं बॉम्बे से आया, पांच दिन पहले पूना से आया, फिर कहीं लोग हमारे में क्या क्या बातें कर रहे हैं। इस सिख कौम जिसको हर व्यक्ति हर कौम नमस्तक करती है दुनिया के अंदर, आज सिख कौम के ऊपर फिर दाग लग गया।
बिल्कुल
वो छत्तीस हजार लोगों जो शहीद किए इन्होंने, वो लोग भूल गए।
जी।
आज हरमंदर साहब के आप देखिए बीस परसेंट सरदार जाते हैं और अस्सी परसेंट दूसरे धर्मों के लोग नमस्तक होते हैं। लाइन लंबी लगी हुई है, लोगों के मन में फिर भी खौफ नहीं, लोगों के मन में कोई बात नहीं।
हम्म।
और ये देखो इनकी हरकतें देखो, यही सरदार है, पंजाब से बाहर तो कोई सरदार है ही नहीं। कोई बताइए हिंदुस्तान के अंदर करोड़ों के कारोबार, अरबों के कारोबार है सिख भाइयों के।
जी।
अगर यह फर्ज करो, चलो मैं मान लेता हूं कहते खालिस्तान बनाना है, आओ हम खालिस्तान के मुद्दे पे बात कर लेते, कौन सा खालिस्तान बनाएंगे?
जी।
दो घंटे में चारों तरफ से पंजाब खत्म हो जाता है, ये वो खालिस्तान बनाएंगे? क्या ये वो चाहते हैं कि खालिस्तान कि हम दिल्ली के अंदर पासपोर्ट के जरिए जाएंगे? क्या ये वो खालिस्तान चाहते हैं? पटना साहब गुरु गोविंद सिंह जी जिन्होंने सिख कौम सजाई अनंतपुर साहब के अंदर, क्या पासपोर्ट के जरिए जाएंगे? क्या महाराष्ट्र में नांदेड़ साहब जहां गुरु गोविंद सिंह जी का आखिरी स्थान, क्या पासपोर्ट के जरिए जाएंगे? मैं इनको सवाल पूछना चाहता हूं। ये नरेंद्र मोदी जी ने अभी करतारपुर साहब खोल दिया है ना, ननकाना साहब वहां पे है, और ननकाना साहब और करतारपुर की, की प्रेयर होती है रोज हरमंदर साहब सब जगह के अंदर कि वो हमें वापस दिए जाएं।
हम्म।
ये अपने गुरुद्वारा साहब को अपने से दूर करना चाह रहे हैं। क्या हरियाणा के अंदर, हिमाचल के अंदर, जम्मू के अंदर पासपोर्ट पर के जरिए जाएंगे?
बिल्कुल BITTA साहब,
क्या राजस्थान के अंदर पासपोर्ट के जरिए जाएंगे? कितना बड़ा पंजाब था, इतना सा पंजाब इन्होंने कर दिया। इनके दिमाग कहाँ काम कर रहे हैं? मैंने इनको चैलेंज करके कहा था, मैं कहा ये चढ़ता पंजाब वो पंजाब, मैं आपको खालिस्तान के साथ मैं चलता हूं।
आप खालिस्तान लेना है, पहली कुर्बानी मैं दे, देता हूं, आओ चले लाहौर की तरफ, पहले जीवन मैं देता हूं, आपकी ख्वाहिश मैं पूरी करता हूं। अरे वहां महाराजा रणजीत सिंह शेरे पंजाब, जिसका काबुल कंधार तक राज था, जिनका सेनापति था जरनैल, नाम था हरि सिंह नलुआ।
जी
काबुल कंधार में माएँ कहती थी बच्चा सो जा नलुआ आ गया, इतनी दहशत थी उन जरनैलों की, उनके स्टैचू के टुकड़े टुकड़े पाकिस्तान में कर दिए।
जी
अभी चार महीने पहले अभी सिख भाइयों का डॉक्टर का कत्लेआम कर दिया पाकिस्तान में, हिंदू भाइयों का कत्लेआम कर दिया, हमारी बाहू बेटियों की इज्जत लुटी जा रही है। और ननकाना साहब के अंदर फिल्म एक्टर आ करके वहां अपमानित कर देते, जूते पहन करके नंगे सिर आ जाते, सिर पे कपड़ा नहीं पहनते। वहां ये इनकी जबान कहाँ बंद होती है? अमृतपाल की पूछना चाहता हूँ, ये कहता बड़ा सिख हूं, मैं कहता ला आ मैं चलता हूं तेरे साथ। काबुल कंधार के अंदर गुरु ग्रंथ साहब विराजमान, माओ बेटियों के ऊपर फायरिंग होगी। जम्मू कश्मीर के अंदर सिख भाइयों को खड़ा करके एक लाइन में उनकी माँ उनकी पत्नियों के सामने कत्लेआम कर दिया। ला मैं तेरे साथ ए के फोर्टी सेवन पकड़ता हूँ, आओ चलते, मरना तो है, बोनस की जिंदगी है, आओ बदला लेके आते। अरे उधर तो जाना नहीं, इनको पंजाब हिंदुस्तानी एक धर्मशाला मिल गई, दूसरे दिन कोई ना कोई पंगा। चंडीगढ़ के अंदर बेगुनाहों के कातिल, मौत के सौदागर, उनको कहते हैं इज्जत से बंदी सिख, उनको छोड़ो, पुलिस को डंडे मार देते हैं।
जी।
कभी कोरोना काल के अंदर एक निहंग सिंह जी आते हैं, किरपान चला के पुलिस वाले का हाथ काट देते हैं।
बिल्कुल BITTA साहब, एक यही तो बात है, इस धर्म की इज्जत इतनी ज्यादा है भारत में और हिंदुओं तो हिंदू तो बिल्कुल फर्क नहीं करते।
कभी नहीं, ये नहीं,
जी
देखो इसका मैं, मेरी बात थोड़ी कट गई उस वक्त।
आप बोलिए।
पुलिस फोर्सेस, पुलिस फोर्सेस, अब इनको थोड़ा हम अलग कर दें, एक इसका तरीका है।
हम्म
अगर, अगर सिख समाज ये कहता है कि हमारा कोई फर्क नहीं, हम इनके साथ नहीं, ना मैं सहमत नहीं।
हम्म हम्म
जितने भी गुरुद्वारा साहब पूरे हिंदुस्तान के अंदर है, मैं विदेशों को तो अभी छोड़ देता हूं, बड़ा मुश्किल है उधर बात करना।
हम्म हम्म
अपने गुरुद्वारा साहब के अंदर गुरु महाराज के सामने चरणों में बैठे, पंजाब से बाहर खास तौर पे, पंजाब में कोई नहीं करेगा, और वहां अरदास करें, मीडिया को बुलाएं, चाहे बॉम्बे हो, चाहे पूना हो, चाहे दिल्ली हो, जहां कहीं हो, पूरा सिख समाज हो और कोई ना हो, और वहां प्रेस के सामने कहें हम ये देशद्रोहियों के खिलाफ हैं, हम ये पाकिस्तान के एजेंटों के खिलाफ हैं, इन लोगों की गलतियों से हरमंदर साहब का अपमान हुआ, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, इनकी गलतियों से छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ, इनकी गलतियों से सिख कौम बदनाम हुई, इनकी गलतियों से चौरासी के दंगे हुए। हम वो खूनी इतिहास को दोहराना नहीं चाहते, हम इनके खिलाफ है, सरकार इनके खिलाफ बात करे। खालिस्तान ना कभी बना था, ना कभी बनेगा, ना बनने देंगे। ये तो मैं कहता हूं, ये गुरुद्वारा साहब से आवाज उठे, हिंदुस्तान एक है, एक रहेगा। एक याद रखना, मेरा अनुभव है, जितनी देर तक गुरुद्वारा साहब के अंदर से अंदर बैठ के नहीं कि हम तो इनके साथ नहीं, इससे कुछ नहीं होता।
जी
हर मेरे सिख भाई का इस मुद्दे पे चुप रहना ही गुनाह है, पाप है, इस देश के साथ धोखा है, याद रखिए। क्यों दूसरा बोले? अब अमित शाह जी ने एक बयान दिया, याद है क्या दिया? एक पत्रकार ने सवाल पूछा, अगर आप किसी से सवाल पूछेंगे देश टूटना चाहिए, कोई हो, मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, किसी जिम्मेदार, हिंदुस्तान है, एक है एक रहेगा। किसी ने कहा खालिस्तान बनेगा, कहते देश एक है एक रहेगा। उन्होंने ये नहीं कहा हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर ने, उन्होंने कहा ये हिंदू लीडर ने बयान दिया। अरे अमित शाह जी, पहले इंदिरा गांधी को मारा, अब तो आपको मार देंगे, खुले तौर पे कहा अमित शाह ने, उसने अमृतपाल ने कहा और धरने पे बैठे हुए लोगों ने कहा हम सब पॉलिटिक्स करते हैं। अरे ना ना ना, हमारा तो सिख वोट टूट जाएगा। अरे कौन सा सिख वोट टूट जाएगा? सारे सिख ऐसे नहीं है, सारे सिख सेकुलर हैं।
हम्म।
ये चंद लोग कर रहे हैं, पर चुप रहना भी गुनाह है। मैं फिर कहूं सबको, किसी पॉलिटिकल पार्टी में कोई भी मेरा सिख भाई बैठा है, उसको मैं कहूंगा तुम्हें भगवान माफ नहीं करेगा।
बिल्कुल।
गंदी राजनीति पंजाब में मत करना। पंजाब की बड़ी खतरे की घंटी है। भिंडरावाला किसने तैयार किया था? कांग्रेस ने तैयार किया था ना कि सदा राज करेंगे पंजाब के अंदर, अकाली दल को खत्म कर देंगे। ना अकाली दल खत्म हुआ, ना राज हुआ, छत्तीस हजार बेगुनाह लोग चले गए, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, चौरासी के दंगे हुए, मिला क्या? इंदिरा गांधी भी चली गई, मिला क्या? वो थी तो वोट वोट बैंक पॉलिटिक्स ना। ये पत्रकार साहब को पता होगा Mishra, vote bank politics, vote bank की पॉलिटिक्स ने पंजाब को तबाह करके रख दिया। इस मुकाम पे जनाब आज खड़े हैं। मैं फिर कहूं अपने सिख भाइयों को, अगर अपने अंदर हल्की सी भी गैरत है, गुरु गोबिंद सिंह महाराज जिन्होंने सिख कौम मजलूमों के लिए सजाई, गुरु तेग बहादुर महाराज हिंद की चादर चांदनी चौक अपने शीश को मजलूमों की रक्षा के लिए, राष्ट्र के लिए निछावर कर दिया। अरे एक गुरु गोबिंद सिंह जी का स्थान पटना साहब, आखिरी स्थान नांदेड़ साहब, गुरु नानक जी जी के चरण लखपत साहब, गुजरात के अंदर पांच प्यारे, पूरे हिंदुस्तान के अंदर कौन सा खालिस्तान चाहते हैं, कौन से खालिस्तान की ये बात करते हैं? इस तरीके से इनको जवाब दे। अमित शाह जी जवाब ना दे, आप जवाब ना दे, आपको भी कहेंगे आप फिरका परस्त हैं, जवाब हमारी तरह बोलना होगा इनके खिलाफ। हमने भी तो मौत का कफन बांधा, मेरा घर तो सामने, हमारे ऊपर भी चौदह बार हमले किए, हमें कहते थे कौम का गदार, मैं कहा सौ बार कहो कौम का गदार, मैं हिंदुस्तान का गदार नहीं हूं। मैं वो हिंदुस्तान जिस हिंदुस्तान के लिए गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर ने अपना शीश निछावर कर लिया, मैं वो हिंदुस्तान जिस गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने अपने छोटे छोटे साहबजादों को नींवों में चनवा दिया, मैं उस हिंदुस्तान के गदारी नहीं कर सकता।
जी।
आपने अपने गुरुओं की मर्यादा के उल्ट बेगुनाह हिंदू भाइयों का, उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम किया।
गाँव के गाँव खाली करा दिए हिंदू भाइयों के। उन्नीस बनी उनके लिए, एक उन्नीस और एक उन्नीस पंजाब। पिता कहाँ, माँ कहाँ, पत्नी कहाँ, बेटा कहाँ। आपने गुरु महाराज की मर्यादा के उल्ट बेगुनाह लोगों को मारा। मैंने गुरु मर्यादा की सोच पे चलते हुए मजलूमों को बचाया। हजारों बोतलें खून दिया है हमने अपने दोस्तों ने, मेरे पास रिकॉर्ड है, सर्टिफिकेट है। हमें पता था ये आज बच्चों से निकाल के लोगों को मारेंगे, पर जो जख्मी होंगे उनकी बोतलें फ्रिज में होती थी, हम देते थे, लो भाई खून ले लो। हमने तो वो कर्म किए, हमको तब भी नहीं छोड़ा, दिल्ली आके भी नहीं छोड़ा। और सबसे बड़ी दुख की बात, आप हैरान होंगे, जो हमारे एडवोकेट साहब हैं, एडवोकेट है तो खुदा है क्या हमारे ऊपर है? इन्होंने डिग्रियाँ ले ली, खुदा है। इनको बेगुनाहों के कत्ल करने वालों के ऊपर जब केस लड़ते हैं, मैं आपसे सवाल पूछता हूं, अगर कोई और टेररिस्ट विक्टिम है जो शहीद हो चुका, अगर उसने केस इंसाफ मांगना हो, वो तो हार जाएगा। अरे फॉरेन से फंडिंग आज से थोड़ा आ रही है।
BITTA साहब,
देखो, मैं एक बात कहूं जी आपको, एक बात मेरी याद रखिएगा, भगवान बोनस की जिंदगी जिंदगी दे, हिम्मत रहे, है ना।
हम्म हम्म
कभी नौ मास का रिश्ता कभी टूटेगा नहीं, ये रोटी बेटी का रिश्ता कभी टूटेगा नहीं। हमें दुख है, हमें पीड़ा है, कोई साथ चलने वाला नहीं है, हम अकेले काफिले में हैं। भगवान की कृपा है, हिंदुस्तान में बैठा हुआ, दुनिया में बैठा हुआ, इस देश से प्यार करने वाला हमारे काफिले में तो नहीं, उसकी दुआएं आज BITTA के सिर पे हैं। पर हमें अफसोस है, ईमानदारी के साथ को हमारे साथ है नहीं, ये हमें अफसोस है। हम आपको एक घटना बताना चाहते हैं, जब दिल्ली के अंदर किसान आंदोलन के अंदर
जी
लाल किला में तिरंगे झंडे पे हमला हुआ, खालिस्तान के नारे लगे, पाकिस्तान ने ये खबरें दिखा दी कि हिंदुस्तान के अंदर लाल किला में खालिस्तानियों ने कब्जा कर लिया।
हम्म हम्म
पहला तिरंगा झंडा जब हमने अमृतसर लहराया 82 में, भिंडरावाला अंदर था थोड़े फासले पे, हमें कहा था तिरंगा झंडा लहराओगे बम्बों से उड़ाएंगे। हमने कहा अरे भिंडरावाला, हम बचपन से लहराते, अंदर से निकले, मेरे घर में बम फेंका, पर हमने फिर भी तिरंगा झंडा लहराया। उन्होंने जरूर कोशिश की हम डर जाएंगे, हम डरे नहीं। पर उस दिन जैसे आज मेरी आंखों में आंसू हैं, मैं दिल्ली की अपनी कोठी के अंदर आपके चैनलों में रोता रहा, दीवार के ऊपर सिर मारता रहा। BITTA जब भिंडरावाला वहां था, जब गोलियां चलती थी, जब कहते थे पर्ची निकाल के आज उसको मार दिया जाएगा, उस वक्त तू नहीं घबराया, आज तू बाहर भी नहीं जा सकता। और उस वक्त हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहाँ थे? राष्ट्रपति के साथ छप ले रहे थे तिरंगा झंडा, उन्होंने बर्दाश्त किया। ये सिख कौम है, हम गलती नहीं करेंगे। पुलिस वालों लाठियां खा लेना, गोली खा लेना, इनके ऊपर हमला मत करना। मैं आपसे सवाल पूछता हूं जी, ये मेरे कहने का मुझे अपनी ज़िंदगी के अंदर उस वक्त मैंने अपने दोस्तों को जाना, अपने सिख भाइयों को मुझे दो सिख भाई मिले मेरे दोस्त, एक एक मेरा बॉम्बे में और एक दिल्ली में, जिसने कहा BITTA जी बड़ी बुरी घटना हुई, पर उसमें कई ऐसे मेरे पुराने दोस्त जिनका मेरा घर में रोटी का नाता, बैठने का नाता, क्या जवाब मिला? अरे केसरी था, अरे नरेंद्र मोदी को दो चार बातें कह दी, मैंने अपनी दोस्ती को कर दिया यार, ऐसे होता है बता। मजा तो तब था, पूरे हिंदुस्तान के हर गुरुद्वारे से आवाज उठती, ये तिरंगा झंडा हिंदू का नहीं, मुसलमान का नहीं, सिख का नहीं, ये तिरंगा झंडा हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों का है।
जी।
जिसने किया गलत किया, सिख कौम को बदनाम किया, हम इसके खिलाफ हैं। मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, एक आवाज उठी उस वक्त तो ये लोग तिरंगे झंडे का अपमान करने वालों की जमानतें कराते थे, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का पैसा लेके। वाए हमारी लड़ाई किसी से हो सकती है, मजहब धर्म की हो, पर तिरंगा झंडा ये जलियांवाला बाग के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून से सजा हुआ है। ये तिरंगा झंडा शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव, मंगल पांडे, इत्तफाकुल्ला खान, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, चंद्रशेखर आजाद की कुर्बानियों शहादतों से जुड़ा हुआ। और ये तिरंगा झंडा, ये तिरंगा झंडा जब हमारा जवान मौत की बांध करके कफन रक्षा था सीमाओं की, उसके खून से लथपथ आता था। अरे यार, अपन अपन ने तिरंगे झंडे को ही पैरों में रोल दिया, तिरंगे झंडे का अपमान कर दिया, जो आजादी का पहला तिरंगा झंडा था। जहां कभी औरंगजेब जुल्म करता था गुरु तेग बहादुर, नीचे चांदनी चौक, ऊपर वो जालम, क्या गुरु महाराज की रूह कहती होगी पवित्र आत्मा, अरे हमने कुर्बानी दे दी, इन्होंने इस देश का अपमान कर दिया। मैं आपको देखो, मेरे सिख भाई बुरा जरूर मनाएंगे, पर हकीकत हर चीज की यही है, ना पुलिस की जरूरत पड़ेगी ना फौज की जरूरत पड़ेगी। जिस दिन पूरा सिख समाज पूरे हिंदुस्तान में फैला गुरुद्वारों में प्रेयर करेंगे, मैं आपको गारंटी से कहता हूं, इनकी ऐसी की तैसी अगर नजर भी आ जाएंगे तो मुझे पकड़ लेना। हम बोलते नहीं, हम घरों में बैठे हुए हैं। अमित शाह जी बोले तो हिंदू ने बोला, आप बोले तो आपने आतंकवादी को बोला, ये पत्रकार साहब ने बोला ये हिंदू हैं। वाए, हम भारतीय हैं, हम हमारा मेरा मेरा नारा, मेरे से सवाल पूछो बेटे तू कौन है, मैं आपको सबसे पहले कहूंगा मेरा धर्म भारत मां, मेरी जात वंदे मातरम, फिर मेरी पगड़ी शान है, फिर मेरे गुरु दी, गुरु की दी हुई इस पापी सिख के ऊपर शान है।
जी।
अगर मैं हिंदुस्तान नहीं, मैं वंदे मातरम नहीं, मैं किसी कौम मजहब का है ही नहीं, मैं अपने देश के साथ धोखा करता हूं, ये मेरी जिंदगी की हकीकत है। अरे आतंकवादियों के लिए खुल के खड़े हो जाते। चंडीगढ़ में बॉर्डर में जिन्होंने छत्तीस हजार लोगों को मारा, वहां पे लोगों की भीड़ लगी हुई, लंगर लग रहे, हम लोगों को धमकियां दे रहे, एक लोगों को मारा, एक लोगों को मारा, हम पे हमले किए, एक चोरी, एक सीना चोरी, उसके बाद कहते इंदिरा गांधी मारी, फिर बिट्टे को मारेंगे।
जी।
अरे यार मेरा शरीर तो तोड़ दिया, मैं तो कई बार कहा अरे यार मुझे मारोगे सौ पचास आदमी आगे मर गया और मार दोगे, मैं अपनी मैं अपना जीवन देता हूँ, जाओ मैं तीन चार करोड़ आपको देता हूँ, मुझे अच्छा मृत्यु दिला दो, है मेरे बचे हुए शरीर के अंग बम्बों से, है ना, गरीबों को और जख्मों फौजियों को दे दो, दान भी नहीं उनको दे दो, कम से कम सत्तर अस्सी सौ तो बच जाएँगे। और मैं क्या कर सकता हूं? मैं नहीं कहता मैं आपका मुकाबला, ये कहने का बेफजूल बातें हैं, हम आपको मार दें, अगर वो गलती करते हम नहीं करते।
बिल्कुल BITTA जी।
ये खून के प्यासे हैं, छत्तीस हजार लोगों का खून पीने के बाद भी अभी भी ये प्यासे हैं, अभी ये अहंकार में है, ये खालिस्तान बनाएँगे, इनकी ऐसी की तैसी चैलेंज करके कहता हूं गर्म खून से, खालिस्तान ना कभी बना था ना कभी बनने देंगे, बनेगा तो गंदी हनेरी की तरह हमारे टूटे शरीर पे हमारी लाशों से निकल जाएगा। हिंदुस्तान एक था, एक रहेगा। और हर मेरे सिख भाई को और जो बीजेपी में गए हुए मेरे सिख भाई, उनको खुल करके कांग्रेस के अंदर सारी पार्टियों के यह जवाब देना होगा, तब हिंदुस्तान बचेगा। नहीं तो याद रखना हम राजनीति करते रहेंगे और ये बहस बसाई करते रहेंगे, चले जाएँगे एक दिन सब दुनिया से, हम भी फिर बोलने वाला भी कोई नहीं रहेगा।